Hello viewers, welcome to my channel. This is Sana. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे। जैसे कि आप सब जानते हैं कि कोरोना की इस महामारी की वजह से बहुत लोगों के एक्सपेंसेस गड़बड़ा गई हैं और हम सब यही कोशिश करते हैं कि एज मच एज पॉसिबल हम अपने एक्सपेंसेस को कैसे मिनिमम रखें, इजंट it? और जैसे कि हम सब जानते हैं कि आज के टाइम में मार्केट में हैंड वॉश और सैनिटाइज़र ऐसे दो चीज़ हैं जिसकी हमें ज़रूरत अहम है और इसकी मार्केट प्राइस हमेशा बढ़ी हुई है आजकल आजकल के इस दौर पे due to this corona. So आज मैं आप सबके सामने एक DIY Handwash बनाने जा रही हूँ जिसको जिसको आप सीख सकते हैं, वो भी 10-20 रुपए के साबुन से। तो चलिए अब हम इसे बनाना सीखते हैं।
तो सबसे पहले हमें जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो है सोप, यानी कि साबुन। मैं यहाँ Dettol Soap ले रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी सोप ले सकते हैं, बट I will prefer कि आप Dettol या लाइफबॉय जैसे साबुन का ही यूज़ करें, because you all know that Dettol, Dettol and these, these kind of soaps is well known brand which protects us from bacteria, germs and also the famous famous coronavirus.
फिर हम लेंगे glycerine, as it will give us extra smoothness and it will moisturize our hands. जैसे कि अब विंटर है तो इसकी ज़रूरत भी है। फिर नेक्स्ट हम लेंगे orange essential oil. ये Optional है बट आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
This essential
Essential oil helps us to balance the uneven skin tone. Plus personally मुझे इसकी स्मेल काफ़ी ज़्यादा पसंद है। हैंड वॉश करने के बाद ये आपके हाथों में एक भीनी भीनी सी ऑरेंजिश खुशबू छोड़ जाती है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आप चाहे तो इस एसेंशियल ऑयल वाले स्टेप को अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप डाल सकते हैं। If not orange then essential oil बहुत तरह के होते हैं, tea tree, rose, lavender etcetera etcetera, तो आप उसे भी डाल सकते हैं। It's no hard and first rule about it कि आपको यही डालना है।
then
next हम लेंगे एक ग्रेटर जिससे हम अपने सोप को ग्रेट करेंगे फॉर the further use. और लास्टली हमें चाहिए एक अपने हैंड वॉश को स्टोर करने के लिए एक बॉटल। मैंने आपको अब सारे Ingredients बता दिए, अब चलिए इसे बनाना सीखते हैं।
तो सबसे
सबसे पहले हमें थ्री फोर्थ सोप को ग्रेट कर लेना है। थ्री फोर्थ ग्रेटेड सोप से हमारा ऑलमोस्ट एक बॉटल हैंड वॉश बन जाएगा। और अगर आप, आप ज़्यादा मात्रा में हैंड वॉश बनाना चाहते हैं तो आप पूरे सोप को भी ग्रेट कर सकते हैं। ये आपके ऊपर पूरा डिपेंड होता है कि आपको कितना बनाना है। तो चलिए अब इसे ग्रेट करते हैं।
अब हम इसको
केयरफुली और अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। So let's start. So friends, जैसे कि आप देख सकते हैं हमने अपने सोप को ग्रेट कर लिया। अब हम इसमें approx half glass hot water इसमें पोर करेंगे और इसे अच्छे से स्टर कर लेंगे तब तक जब तक हमारा सोप इसमें डिज़ोल्व नहीं हो जाता।
अब हम सोप को हॉट वाटर में डालने के बाद इसे अच्छी तरह स्टर करके, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, इसे अच्छी तरह से स्टर करते हुए इसे कम्प्लीटली डिज़ोल्व कर लेंगे। हमारे इस बनाए हुए लिक्विड में किसी भी तरह की कोई लम्स ना रहे, इसलिए हम इसे गैस में हाई फ्लेम पर बॉईल कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सबने देखा, हमने अपने इस सोल्यूशन को एक बार गर्म पानी में स्टेयर करके डिज़ोल्व किया, फिर एक बार इसको गैस फ्लेम में रख कर बॉईल किया ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। अब हम इसमें अपने सारे बचे कुचे Ingredients डाल देंगे और इसे ठंडा होने के लिए हम इसे ओवरनाइट रख देंगे। आप चाहे तो इसके रिजल्ट्स दो तीन घंटे रख कर भी आप इसके रिज़ल्ट पा सकते हैं। एक थिक कंसिस्टेंसी होने लगेगा, बट I will prefer कि आप इसे ओवरनाइट रखें ताकि इसके रिजल्ट्स बेहतरीन हो। ये स्लाइम नेचर का हो जाएगा, जो कि एक थिक कंसिस्टेंसी जो हैंड वॉश जैसी रहती है उसे स्टर करने के बाद हमें मिल जाएगी। वो कैसी होगी मैं आपको बताऊंगी ओवरनाइट रखकर। तो पहले हम उसके इंग्रेडिएंट डालते हैं। तो अब हम इसमें Glycerine डालेंगे। Glycerine हमारे स्किन को, हमारे हाथों को एक मॉइस्चर मॉइस्चर और स्मूथनेस प्रोवाइड करेगा। और अब विंटर है तो विंटर में हमें इसकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो अब इसको एक टेबल स्पून डालकर हम इसे स्टर कर देंगे और अब हम इसमें ऑरेंज essential oil डालेंगे। ऑरेंज essential oil के हम बस टू थ्री ड्रॉप्स डालेंगे। आपको पहले भी बताया था, मैंने यहाँ orange essential oil Good Vibes का लिया है, तो उसके हम इसमें टू थ्री ड्रॉप्स डालेंगे, जिससे कि हमें स्मेल काफ़ी अच्छी आए और प्लस ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी होगा हमारे अनइवन स्किन टोन को बैलेंस करने में। तो हम इसे डालेंगे, स्टर करेंगे और इसे ढक कर हम ओवरनाइट रख देंगे इसके रिजल्ट्स के लिए। तो अब हम अपने सोल्यूशन में एक अच्छा सा मिक्स देकर इसे ढक कर ओवरनाइट रख देंगे। So friends, after keeping it for overnight इसका रिज़ल्ट कुछ ऐसा होगा। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। जैसे कि आप देख रहे होंगे कि इसके ये स्लाइम कंसिस्टेंसी में आ गया है। अब हम इसे अच्छे से एक मिक्स कर लेंगे ताकि हम इसकी डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी जो बिल्कुल हैंड वॉश की तरह लगे वो अचीव कर लेंगे। And as you can see we are even achieving it. इसे कुछ देर अच्छे से मिलाने के बाद हमारी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की हो जाएगी, है ना। बिल्कुल ये हैंड वॉश की कंसिस्टेंसी के फॉर्म में डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी अचीव कर लेंगे तो हम इसे बॉटल में ट्रांसफ़र कर लेंगे फॉर फर्दर यूज़। मैंने सोचा अपने बनाए हुए हैंड वॉश का आप लोगों को डेमो भी करके दिखाऊं, क्योंकि वो भी ज़रूरी है ताकि आपको भी पता चले कि मैं ये प्रोडक्ट आप मैंने जो सही बनाया है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी फोम निकल रही है, जिस तरह बिल्कुल मार्केट से जो आप हैंड वॉश लाते हैं वो बिल्कुल उसी का उसी की तरह लग रहा है। तो एक बार आप ट्रस्ट कर कर आप इसे एक बार बनाकर एक बार अपने घर पे देखिए और फिर देखिए आप शायद मार्केट से लेना भूल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, I hope मेरा ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा हो, और अगर लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना and don't forget to hit the bell icon. Thank you for watching.